नमस्कार दोस्तों, PARINAM ACADEMY में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, मैंने कल reasoning की पहली क्लास स्टार्ट की, जिसमें आप लोग को क्लॉक का पहला टॉपिक क्लियर कराया। तो आज हम क्लॉक के दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो है ओवरलैपिंग। हिंदी में इसको कहते हैं अतिव्यापन। पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा, मैंने एक फॉर्मूला बताया था, trick कह सकते हैं उसको। जो फॉर्मूला क्या था, H into, H into thirty plus M by two six into M. इसी फॉर्मूले के बेसिस पे मैंने पिछली क्लास बताई, पूरा क्वेश्चन हम लोगों ने, अ, दो सुइयों के मध्य का कोण निकालना, इसी फॉर्मूले के बेसिस पे क्लियर किया था। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है ओवरलैपिंग। लेकिन इस फॉर्मूले का यहाँ भी एक अहम रोल है। ये फॉर्मूला को आज हम लोग ध्यान में रख के इस टॉपिक को आगे देखते हैं। ओवरलैपिंग होता किस किस में है? ये होता है जीरो डिग्री में, ये होता है नाइन्टी डिग्री में, ये होता है वन एटी डिग्री में। तीन प्रकार की ओवरलैपिंग होती है। तो सबसे पहले जीरो डिग्री ओवरलैपिंग की आज हम बात करेंगे। जीरो डिग्री ओवरलैपिंग को शुरू करने से पहले हम एक और चर्चा करते हैं, इसमें क्वेश्चन कितने टाइप्स के बनते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं कैसे सॉल्व होता है क्वेश्चन ठीक के माध्यम से। इसमें क्वेश्चन ओवरलैपिंग के तीन टाइप्स के बनते हैं। पिछली क्लास में हमने बताया H into thirty plus M by two approx six into M, ये फॉर्मूला था। लेकिन इसमें दोनों का मतलब मिनट वाली सुई और आवर्स वाली सुई दोनों का विस्थापन था, दोनों का डिस्प्लेसमेंट था इसमें। लेकिन आज इसको हम क्वेश्चन तो इसमें तीन टाइप्स के बनते हैं, थ्री टाइप्स के इसमें क्वेश्चन बनते हैं। पहले कौन कौन से? पहला जो बनता है केवल आवर्स वाली सुई का विस्थापन। दूसरा क्या कैसे बनता है? केवल मिनट वाली सुई का विस्थापन। और तीसरा क्या बनता है? आवर्स और मिनट वाली दोनों सुइयों का विस्थापन, दोनों का विस्थापन। जैसे मान लीजिए हम ले लेते हैं चालीस, इसमें निकालते कैसे थे?
इसे फॉर्मूले पे पुट करते थे, आवर्स इसमें दिया गया है, ये मिनट्स ये है, कुछ करना नहीं रहता था, केवल फॉर्मूले पुट करते थे। लेकिन यहाँ कह क्या रहा है, केवल एच का विस्थापन, केवल इसका विस्थापन हम पहले करेंगे। तीन टाइप क्वेश्चन बनते, कोई क्वेश्चन पूछेगा केवल इसका हमको विस्थापन बताइए। दूसरे टाइप का जो क्वेश्चन बन सकता है उसमें क्या है, केवल हमको मिनट्स का विस्थापन डिस्प्लेसमेंट बताइए। और जो तीसरे टाइप का क्वेश्चन बनता है उसमें दोनों का पूछ लेंगे, इसके और इसके डिस्प्लेसमेंट में डिफरेंस कितना है, दोनों का डिफरेंस कितना है। तो मान लीजिए 540 है ये, केवल एच वाली का निकालते हैं। फॉर्मूला तो हमारा ये था, जब एच वाले का हम केवल बात करेंगे यहाँ तो केवल इतने पोर्शन को लेंगे, केवल इतने portion H into thirty plus M by two, ये केवल एच का विस्थापन है, केवल आवर्स का विस्थापन है। इसको देखें यहाँ कितना है, 5। ये फॉर्मूला केवल आवर्स के लिए है, इसमें गिवन है एच फाइव है और मिनट फोर्टी है, इसे पुट कर दें, ये है फाइव और ये है five into thirty plus forty by two. जो आवर्स वाली सुई का विस्थापन है वो आया 170 डिग्री, केवल इसका आवर्स वाली का। एक टाइप का क्वेश्चन ये बन सकता है। दूसरा क्या बनेगा, केवल मिनट वाली का विस्थापन। इसमें क्या, इसमें टोटल मिनट देखेंगे हम, मिनट्स की जो सुई है ये पांच आवर्स के बाद 40 मिनट चल चुकी है। इसके पहले ऐसा है कि नहीं, ये आवर्स वाली दूसरे मतलब थ्री सिक्सटी एक बार घूमेगी तभी एक मिनट एक घंटा होगा। तो इसका टोटल कैसे निकलेगा, फाइव इंटू सिक्सटी और ये पूरा हो गया, टोटल कितना होगा थ्री फोर्टी। और मिनट्स के लिए ये है six into M, six into M, six into कितना है थ्री फोर्टी। ये जो आया है ये मिनट्स वाली सुई का विस्थापन है। और लास्ट जो टाइप का हम देखेंगे उसमें दोनों बोथ आवर्स और मिनट दोनों का देखते हैं, इसमें पूरा फॉर्मूला अप्लाई होगा। जो हम कल दो सुइयों के मध्य कोण निकालने के लिए अप्लाई किए तो वही होगा।
लेकिन यहाँ जो एम अप्लाई करेंगे वो टोटल नहीं करेंगे, जैसे पहले करते थे, ये गिवन है यही अप्लाई करेंगे इसमें केवल, केवल जब एम का अलग से निकालेंगे, इसी में केवल एम को टोटल हम देखेंगे पूरा। यहाँ इसमें कैसे होगा, ये हो गया, ये जो आया ये दोनों का विस्थापन आया, ये केवल, अ, आवर्स वाली सुई का विस्थापन था, ये केवल मिनट्स वाली का था, और ये जो है दोनों का है। इ-, इसी तीन टाइप्स के क्वेश्चन बनते हैं। एक दूसरा एग्जांपल हम और लेके देखते हैं। मान लीजिए हमको इसका निकालना हो, इसमें पहले इसका दे-, ये पोर्शन देखेंगे, इसे केवल इसको पुट करना, ये आवर्स है, ये एम है, मिनट्स है, ये आया इसका विस्थापन। और जो दूसरा टाइप्स हम देखेंगे उसमें मिनट्स को टोटल देखते हैं, इसको सिक्स इंटू एम से फाइंड आउट करते हैं। टोटल होगा कितना, टोटल जब निकालेंगे 420 ये हो गया, 420 सेकेंड, 20 ये, 440 सेकेंड टोटल हो गया इस ये। अब इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, ये जो विस्थापन आया मिनट्स का आया है। और थर्ड टाइप जो देखेंगे उसमें आप पता ही है इसका इसका डिफरेंस है, एक बार इसको जो अलग-अलग निकाले वही एक साथ निकाल देंगे। क्या था, लेकिन एक चीज ध्यान देंगे, यहाँ मिनट्स हम 440 निकाले, टोटल निकाले थे, यहाँ टोटल नहीं पुट करते, यहाँ केवल 20 पुट करेंगे।
तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट कितना आया, 100 डिग्री। एक बार ये पहला पोर्शन फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन इस टाइप बनता है, केवल आवर्स वाली का हमसे पूछ लेगा, हमको ये निकालना होगा, केवल मिनट्स वाली का पूछेगा, हमको ये निकालना होगा। और जब दोनों का पूछेगा, आवर्स और मिनट दोनों सुइयों को पूछेगा, तो हमको इस तरीके से, बस एक चीज का ध्यान यही रखना होगा, यहाँ टोटल मिनट्स हम रखते हैं और यहाँ जो गिवन होता है उसको रखते हैं, जो ओरिजिनल होता है उसको वहां रखते हैं। अब इसी से रिलेटेड टॉपिक हमारा एक है, उसको हम थोड़ा देख लेते हैं, तब आगे ओवरलैपिंग, जीरो डिग्री ओवरलैपिंग की बात करते हैं। जो इससे रिलेटेड टॉपिक है वो है समान दूरी एवं कोण, equal distance and time, sorry angle. इसमें दो टाइप, मतलब दो टाइप से हम कह सकते हैं इस, इसके जो सेंटेंस बनते, क्वेश्चन बनते हैं, उसको दो टाइप्स क्वेश्चन है, लेकिन उसका मतलब निकलेगा एक ही। जैसे नीचे से लिखते हैं, पहला तो ये और दूसरा जो है अब देखिए कहता क्या है, इसमें कह रहा है 9 से 10 बजे के बीच दोनों सुइयां कब एक दूसरे के साथ 120 डिग्री पर होंगी। 9 से 10 बजे के बीच दोनों सुइयां कब एक दूसरे के साथ 120 डिग्री पर होंगी। और इसमें क्या कहता है कि 9 से 10 बजे के बीच कब दोनों सुइयों के मध्य 20 मिनट की दूरी होगी। कहने का मतलब दोनों एक ही है, लेकिन नजरिया बदल गया है देखने का हम लोग। बाकी अगर सेंस निकालें दोनों का मतलब एक ही, क्वेश्चन यही दो टाइप्स के बनेंगे, या तो ये कहेगा या तो ये कहेगा, लेकिन आंसर वही होगा। कहना जो चाह रहे हैं दोनों, दोनों का कहना एक ही है, लेकिन कह दो तरीके से रहे हैं बस। तो कहने का मतलब इसमें ये है, स्टेटमेंट ये स्टेटमेंट में दोनों में कोई अंतर नहीं है। अब इसको मिटा देते हैं हम, आगे तब देखते हैं। दो तरीके से हमने बात की, 9 से 10 के बीच। एक बार पहले स्टेटमेंट में क्या कहा गया, दोनों के मध्य कब 120 डिग्री होगी। पहले में तो हमने ये कहा, और दूसरे में हमने क्या कहा था कि 9 से 10 के बीच, 10 बजे के बीच कब दोनों सुइयों के मध्य 20 मिनट की दूरी होगी। आपको मैंने कल बताया था एक मिनट्स में कितने डिग्री डिस्प्लेस करती है, 6 डिग्री। आवर्स वाली की बात नहीं कर रहे हैं हम। आवर्स में क्या होता था, एच में एक आवर में 30 डिग्री करती थी, और इसको जब मिनट, इसको जब मिनट में कन्वर्ट करते थे तो वन बाई टू डिग्री। लेकिन जब मिनट्स की बात करेंगे, सॉरी, एक मिनट में 6 डिग्री डिस्प्लेस करती थी। अब यही समझ में आएगा, 20 मिनट कहने का मतलब एक मिनट में जब 6 डिग्री ये विस्थापित होती है, 20 मिनट कितना होगी, 120 डिग्री होगी। बात यही कह रहे, एक बार सीधा कहा, एक बार घुमा दिया। जब 20 मिनट की दूरी है, एक मिनट में छह, छह डिग्री विस्थापित होती है, 20 मिनट में 120 डिग्री विस्थापित होगी। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, मान ले टाइम तो दिया हमको, मिनट तो दिया नहीं, केवल इतना बताया गया कि 9 से 10 बजे के बीच जो टाइम हमारा होगा, या 9 से 10 के बीच, मतलब नौ बज के एक मिनट से लेके नौ बज के उनसठ मिनट साठ सेकंड तक हो सकता है। 9 बजे नहीं लेंगे, अगर 9 बजे हम बात कर दें, 9 को हम आठ उनसठ साठ भी लिख सकते हैं। ये एक तरह से जो 9 है इसका इसके बराबर है। 9 से 10 के बीच का मतलब नौ बज के एक मिनट से लेके दस बज के उनसठ मिनट साठ सेकंड तक की बात करेंगे हम। तो मिनट तो दिया नहीं है हमको, गिवन क्या क्या है, तो जो टाइम मतलब जो आंसर निकल गया वो तो बजेगा नौ ही, मतलब आवर्स नौ ही होगा, आवर्स वाली सुई नौ पे ही होगी। सपोज कर लेते हैं नौ बज के एक्स मिनट हो रहा है, ये हमारा एच है, ये हमारा एम है, और गिवन क्या है हमको, एंगल जो गिवन है, डिस्प्लेसमेंट जो गिवन है वो है 120, 120 डिग्री। अब फॉर्मूले पे हमने पुट करते हैं h into thirty plus m by two approx six into m वाले पे पुट करते हैं इस पे h into thirty plus m by two six into m. H कितना है यहाँ, नौ, एम तो हमको गिवन नहीं है, हमने सपोज क्या किया कि ये एक्स है, x by two approx six into x. Angle क्या दिया गया है, one twenty is equal to one hundred twenty degree. इसको सॉल्व करते हैं, ये हो गया two seventy plus x by two six x is equal to one twenty degree. अब two seventy plus x by two is equal to one twenty plus six x. इसको सॉल्व करेंगे, टू सेवेंटी का टू से ये टू इधर मल्टीप्लाई होगा, इधर भी मल्टीप्लाई होगा, ये कितना हो जाएगा five forty plus x is equal to one twenty है, टू से मल्टीप्लाई होगा, प्लस सॉरी ट्वेल्व एक्स, यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, ये इसका यहाँ यहाँ मल्टीप्लाई होगा। अब इसको एक एक तरफ करके माइनस कर देते हैं, five forty minus two twenty two forty is equal to eleven x. इसको सॉल्व करने पर eleven x is equal to three hundred, x is equal to three hundred upon eleven. ये आया। इसको इसके आगे एक स्टेप में क्या करेंगे, इसको इसको भी अब सॉल्व कर देंगे। अब यहाँ नहीं दिख रहा होगा, इधर हम बता देते हैं। इसको सॉल्व करेंगे, ये आया, ये हमारा क्या आया है, केवल मिनट्स आया है। हम बात किसकी कर रहे थे, नौ की, तो यहाँ आंसर क्या होगा, ये हमारा क्या निकल के आया, ये हमारा आंसर निकल के आया। समान दूरी और कोण जब पूछेंगे तब इसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई कैसे करेंगे, मान लेते हैं जैसे हमको दिया तो केवल ये टाइमिंग है, मतलब एच हमको गिवन होता है लेकिन मिनट्स नहीं दिया रहता, एम नहीं दिया रहता, एंगल दिया रहेगा और किसके किसके बीच हमको निकालना ये दिया रहता है। तो मान लेते हैं हम इसको एक्स मान लेंगे, नौ बज के एक्स मिनट हो रहा है, ये हमारा एच हो गया, ये हमारा एम हो गया। अब इसी फॉर्मूले पे पूरा पुट कर देंगे, हमारा जो आंसर निकल के आएगा वही हमारा, मतलब नौ बज के अप्रॉक्स सत्ताईस मिनट कुछ हो रहा है, अप्रॉक्स इसके हो रहा है, छोटी छोटी यूनिट है ये बाद में। तो एक एग्जांपल हम और इसका देखते हैं। मान लीजिए हमको कोई कहते हैं ग्यारह से दस से ग्यारह के बीच में निकालना है, दस से ग्यारह के बीच में निकालना है और दे दिया जाए कि मतलब क्वेश्चन कैसे पूछेगा, दस बज दस से ग्यारह बजे के बीच कब दोनों सुइयों के मध्य अठारह डिग्री अठारह मिनट की दूरी होगी। क्वेश्चन इस टाइप से पूछेगा। गिवन क्या रहेगा उसमें, दस से ग्यारह के बीच में हमको निकालना है और मिनट कितना होगा, अठारह मिनट। अब अठारह मिनट को हमको कन्वर्ट करना होगा इसमें एंगल में, एक मिनट में छह डिग्री होता विस्थापित, अठारह मिनट में कितना होगा ये निकालेंगे हम, पहली चीज। और दूसरी चीज हमको गिवन दस से ग्यारह के बीच में हम सपोज करेंगे दस बज के एक्स मिनट हो रहा है, इसको एक मतलब एक मिनट में छह डिग्री विस्थापित होती है, मल्टीप्लाई करेंगे जो इसका आंसर आएगा। उसके बाद सपोज किए हैं एक्स मिनट, ये हमारा एच है, ये हमारा एम है। फॉर्मूला क्या है, H into thirty plus M by two approx six into M, जो हमारा एंगल निकल के आएगा यहाँ कर देंगे, यहाँ अगले स्टेप में माइनस कर देंगे। आप लोग को समझ में आएगा, इसको आप निकाल सकते हैं। हम दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं, ज्यादा टाइम ना लगाते हैं इसमें, आगे चलते हैं। अब तो उम्मीद करते हैं सॉल्व हो जाएगा। हमारा ये टॉपिक छोटा सा टॉपिक था, बस इतना ही था कि मान सपोज करना, बाकी दो फॉर्म में क्वेश्चन दिए रहेंगे, या तो हमको एंगल दिया रहेगा या तो हमको मिनट दिया रहेगा, मिनट दिया रहेगा एंगल निकालेंगे, एंगल दिया रहेगा सीधा हमको केवल पुट करना फॉर्मूले पे। अब हम अपने जिस टॉपिक को आज स्टार्ट किए तो उस टॉपिक पे आते हैं ओवरलैपिंग पे। ओवरलैपिंग की बात हम लोग कर रहे थे तो इसमें मैंने बताया तीन टाइप्स के होते हैं, एक होता है जीरो डिग्री, एक होता है नाइन्टी डिग्री, एक होता है वन एट्टी डिग्री। हम बात करेंगे जीरो डिग्री की। जीरो डिग्री ओवरलैपिंग, इसमें दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर हो सकती हैं, दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर सीधी रेखा में संपाती हो सकती हैं और दोनों के बीच जीरो मिनट की दूरी हो सकती है। इसको तीन तरह से कह सकते हैं। दोनों सुइयों के मध्य जीरो मिनट की दूरी, या तो जीरो मिनट की दूरी हो सकती है, या तो दोनों सुइयां सीधी रेखा में संपाती हो सकती हैं, और तीसरा जो कहता है दोनों सुइयां एक दूसरे पर होंगी। जैसे मान लीजिए बारह है, ये जो बड़ी वाली है ये मिनट्स की सुई है, ये छोटी वाली जो है आवर्स की मिनट। दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर हैं तभी जीरो मिनट होगा, और दोनों सुइयां एक दूसरे पे हैं। जैसे संप-, आप, आप लोग सोचो संपाती किसे कहते हैं, ये सेंटर है, ये मिनट्स वाली है, या संपाती इसी को कहते हैं जब एक सुई आवर्स वाली सुई मिनट्स वाली सुई के ऊपर हो, मतलब एक दूसरे के दोनों ऊपर हो, ओवरलैप कर रहे हो एक दूसरे के ऊपर, या तो ये हो संपाती हो, या दोनों सुइयों के मध्य जीरो डिग्री कोण हो, मतलब एक यहाँ हो और एक यहाँ ना हो, दोनों एक दूसरे के एकदम एग्जैक्ट ऊपर हो, एक दूसरे के ऊपर संपाती और जीरो मिनट की दूरी। तीन तरह से इसको हम कह सकते हैं। जीरो डिग्री ओवरलैपिंग एक घंटे में एक बार होती है। ये ओवरलैपिंग एक घंटे में एक बार, जैसे अभी करेक्ट बारह बज रहा है इसमें, जब मिनट्स वाली सुई ऐसे ऐसे जाएगी, यहाँ से घूमेगी, घूमती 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 घूमती, जब इसके ऊपर दोबारा आवर्स वाली सुई के ऊपर दोबारा जाएगी, उसके ऊपर दोबारा चढ़ेगी, तो ये तब तक एक बज चुका होगा। इसको यहाँ से यहाँ अपना थ्री सिक्सटी कंप्लीट करने में ये आवर्स वाली सुई बारह से एक पे जा चुकी होगी, तब इसको ओवरलैप करेगा तो ये मतलब एक बजे ओवरलैपिंग होगी। इस घंटे में तो हुई नहीं, एक घंटे में केवल एक बार ओवरलैपिंग हो सकती है। लेकिन चौबीस घंटे में बाईस बार होती है। चौबीस घंटे में बाईस बार ओवरलैपिंग होती है, दो बार कहाँ नहीं होती, दो बार बारह से एक के बीच में नहीं होती। बारह से एक के बीच में एक बार बारह से एक दो बार बजे, एक बार दिन का बजेगा, एक बार दोपहर का, एक बार रात में बजेगा। दोपहर के बारह से एक के बीच में भी ओवरलैपिंग नहीं होगी, रात के बारह से एक के बीच में भी ओवरलैपिंग नहीं होगी। कहने का मतलब ये बारह से एक के बीच में ओवरलैपिंग होती ही नहीं, बाकी अदर घंटे में होगी। बारह से एक के बीच में तो हम बात कर ही नहीं सकते ओवरलैपिंग इसकी। एक आवर्स में एक बार, चौबीस आवर्स में बाईस बार ओवरलैपिंग होती है। तो इसको समझेंगे कैसे, क्यों एक घंटे में एक बार ओवरलैपिंग, ये हमने आपको बता दी है कि जब तक ये सुई यहाँ से यहाँ जाएगी तब तक ये आगे जा चुकी होगी। इसको निकालते कैसे, इसका क्वेश्चन जैसे बन गया, दोनों ये दो सुइयां इसके मध्य जीरो मिनट की दूरी कब बनेगी, कुछ डाटा गिवन होगा हमको, निकालेंगे कैसे इसको, आइए उसको देखते हैं। इसका एक कॉन्सेप्ट हम बताएंगे, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट, लेकिन उस trick कॉन्सेप्ट को बताने से पहले हम आपका बेसिक क्लियर करेंगे वो आता कैसे है, ठीक है। पूरा फॉर्मूला, पूरा मेन क्लॉक उसी फॉर्मूले पे है जितना अभी तक हमने पढ़ाया है, एक दो टॉपिक जितना पढ़ाएंगे केवल उसी फॉर्मूले पे, ठीक है, कौन सा फॉर्मूले पे, एच इंटू थर्टी वाले पे। तो फॉर्मूला हम इधर बगल में लिख लेते हैं, into thirty plus six into M. मान लीजिए हमको कह दें कि चार से पांच बजे के बीच जीरो डिग्री ओवरलैपिंग कब होगी, चार से पांच बजे के बीच जीरो डिग्री ओवरलैपिंग कब होगी। तो इसमें सिंपल सा करेंगे क्या हम, चार से पांच, पाँच सात आठ दस ग्यारह, ये क्लॉक है हमारा। चार से पांच के बीच में जब ओवरलैपिंग पूछेगी तो इसमें भी यही फॉर्मूले के हम पुट करेंगे, इसी फॉर्मूले को यहाँ पुट करेंगे। कैसे करते हैं, टाइम तो हमको गिवन क्या है, चार से पाँच, हमने ब-, पहले ही बता दिया था, चार से पाँच की जब बात होगी, चार बज के एक मिनट से लेकर चार बज के उनसठ मिनट साठ सेकंड तक की बात होगी। ना तो पाँच बजेगा ना तो चार बजेगा, इन दोनों के बीच, सॉरी पाँच बजेगा, मतलब चार बज के एक मिनट से पाँच बजे तक की बात होगी यहाँ। तो निकालेंगे कैसे, इसके लिए हम आपको एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट बताएंगे, बाद में इसको बताएंगे, पहले अभी लोग आप लोग समझ लीजिए। साठ बटे ग्यारह, इसका यहाँ पे बहुत अहम रोल है। अगर ये हमको पता, इसका इस फॉर्मूले पे हम पुट करेंगे तो हमको काफी टाइम लग जाएगा, एग्जाम्स में काफी दिक्कत होगी, जबकि एग्जाम में हमको ज्यादा टाइम नहीं देना होता एक क्वेश्चन पे। तो हम इसके बेसिस पे आंसर निकालेंगे। कैसे, जैसे चार से पाँच बजे के बीच हमको जीरो डिग्री पूछ लिया, हम इसको हमेशा अपने ध्यान में रखेंगे। चार से पाँच के बीच में क-, करेंगे कैसे, जैसे ओवरलैपिंग कहाँ नहीं होती इसमें, बारह से एक के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती, बारह से एक के बीच में ये ओवरलैपिंग नहीं होती, दो, अ, बाईस बार ही होती है। जब इसको निकालेंगे, जो, मतलब चार से पाँच के बीच में हमसे पूछे, जो छोटी संख्या होगी, जैसे चार से पाँच के बीच में हमसे पूछा, तो जो स्टार्टिंग जैसे दस से ग्यारह मान लीजिए पूछ लिया, दस से ग्यारह, दो से चार, तो हमेशा हम अपने आगे मतलब आगे वाली संख्या को देखेंगे, इसमें आगे वाली देखेंगे, इसमें भी आगे वाली को देखेंगे। तो आगे वाली जो संख्या है, कुछ करना है, सिंपली इस डिजिट को इसमें मल्टीप्लाई करा देना, हमारा जीरो डिग्री एंगल निकल जाएगा। हमको इतने बड़े कॉन्सेप्ट को लेके जाना ही नहीं है, छोटे से एकदम फॉर्मूले, छोटे से तरीके trick के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा पच्चीस सेकंड में हमारा आंसर निकल आएगा। कैसे निकलेगा, चार हम, हमने बताया पहली संख्या को हम लेंगे, एक ग्यारह गुणे चार, क्या इसको सॉल्व करेंगे, टू फोर्टी अपान इलेवन, ये हमारा आया आंसर। अब ये आया क्या, चार बज के अराउंड इक्कीस मिनट। बस हमको इतना सा करना है। इस फॉर्मूले पे पुट करेंगे, हमने पिछले पहले आपको बताया कि फॉर्मूला यही डाटा गिवन है, इसको इस पे जब पुट करेंगे काफी लंबा प्रोसेस होगा, हमको लगभग इसमें एक मिनट लग लग जाएगा। लेकिन साठ बटे ग्यारह अगर हमें याद है तो हमको कुछ नहीं करना है, सिंपली जो पहला डिजिट होगा, जो चार जिसके बीच में हमको निकालना, जो पहला वो आवर्स होगा उसी को इसमें मल्टीप्लाई करा देंगे, हमारा आंसर डायरेक्ट निकल आएगा। ये हमारा आंसर आ गया। जीरो डिग्री ओवरलैपिंग में कुछ नहीं, केवल यही साठ बटे ग्यारह हमको याद है कि पूरी ओवरलैपिंग हम निकाल ले जाएंगे। जीरो डिग्री भी इसमें इसी तरह निकलेगा, वन एट्टी भी इसी तरह निकलेगा, नाइन्टी डिग्री थोड़ा सा इन दोनों से हट के है। पहले जीरो डिग्री समझ ले, उसके बाद वन एट्टी, फिर नाइन्टी पे चर्चा करते हैं। तो जीरो डिग्री आपको समझ आया, एक एग्जांपल और लेते हैं।
मान लीजिए हमको निकालना हो दो से तीन के बीच में जीरो डिग्री एंगल निकालना हो, दो से तीन के बीच में कैसे निकालें? फिर हम आगे वाली डिजिट को ही देखेंगे, दो को ही केवल देखेंगे, तीन से हमसे कोई मतलब। दो को हम देखें, तीन को क्यों नहीं देखेंगे? दो हमारा दो बज के एक मिनट से दो बज के उनसठ मिनट साठ सेकंड तक की हम बात करेंगे। तो जब हम दो को देखेंगे फिर साठ बटे ग्यारह हमें याद है, साठ बटे ग्यारह को आप लोग दो से मल्टीप्लाई करा दीजिए, जो पहली डिजिट है, पहले डिजिट को आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, वन ट्वेंटी अपान इलेवन। इसको सॉल्व करेंगे, सॉरी टेन इलेवन टेन, ये हमारा आंसर निकल, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आंसर निकल के आएगा। ये क्या है, अराउंड दस मिनट का टाइम है। ये बात हम लोग किसकी कर रहे थे, दो से तीन के बीच में, मतलब दो बज के अराउंड दस मिनट के आसपास ये कब क्या बनाएगा, जीरो डिग्री ओवरलैपिंग करेगा दो बज के दस मिनट पे, मतलब दो से तीन के बीच में दो बज के दस मिनट के अराउंड ही ये ओवरलैपिंग करेगा, ना तो इसके आगे करेगा ना इसके पीछे करेगा। अब ये हमारा क्लियर हो गया। एग्जाम, दो एग्जाम्पल के माध्यम से हमने जीरो डिग्री पढ़ा, केवल साठ बटे ग्यारह हमको याद रखना है, और जो डिजिट पहले दी होगी जिसके जिसके बीच में हमको निकालना है, पहली डिजिट जो है, जैसे मान लीजिए बारह से एक के बीच में तो निकलता नहीं, इसको आप जरूर याद करिए, इसके बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती, चौबीस घंटे में बाईस बार होती। लेकिन अगर हमको दे दिया कि नौ से दस के बीच में, तो हमको पहले डिजिट को अपने ध्यान में रखना है, सात बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करा देना है, हमारा आंसर निकल चला आएगा। जीरो डिग्री ओवरलैपिंग और कुछ नहीं, बस इतना इससे साठ बटे ग्यारह याद रखिए, आपको फॉर्मूला हो गया। अब हम चलते हैं वन एट्टी डिग्री ओवरलैपिंग की तरफ। अब आते हैं वन एट्टी डिग्री पे। वन एट्टी डिग्री में भी वही सेम कंडीशन है। पहले इसका वो समझते हैं, वन एट्टी डिग्री बनेगा कब, जब दोनों सुइयों के बीच तीस मिनट की दूरी होगी। जब दोनों सुई घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में तीस मिनट की दूरी होगी तब वन एट्टी डिग्री बनेगी, या तो दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में होगी तब वन एट्टी डिग्री बनेगी। इसको देखते हैं, जब दोनों सुइयां एक दूसरे के 30 मिनट की दूरी पर होगी। पहला तो ये कहता है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, जब दोनों एक दूसरे के विपरीत हों, विपरीत दिशा में हों, दिशा में हों। कैसे? जैसे मान लीजिए क्लॉक है, ये 12, ये 6, 3, 9, मान लीजिए आवर्स वाली सुई है, तो हमको 180 डिग्री यहाँ कहाँ बनेगा? जब ये सुई यहाँ होगी, आवर्स वाली ऊपर और ठीक उसके विपरीत मिनट्स वाली नीचे होगी, मिनट्स वाली ठीक इसके नीचे होगी, तो या तो इस कंडीशन में बनेगी या फिर दोनों के बीच में 30 मिनट की दूरी है ही, विपरीत दिशा में एक दूसरे के है ही। तो अब इसको आगे समझते हैं इसका कॉन्सेप्ट। जैसे 0 डिग्री में क्या होता था, एक आवर्स में एक घंटे में एक बार ओवरलैपिंग होती थी, 24 घंटे में 22 बार ओवरलैपिंग होती थी, 12 से 1 के बीच में उसमें ओवरलैपिंग होती, लेकिन इसमें क्या कंडीशन, एक घंटे में एक बार ओवरलैपिंग होती है और 24 घंटे में 22 बार ओवरलैपिंग होती है। सेम कंडीशन इसमें भी, लेकिन उसमें क्या था, 12 से 1 के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती थी, इसमें 6 से 7 के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होगी, 6 से 7 के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होगी। बस इतना सा ही अंतर है 0 डिग्री 180 डिग्री में, बाकी ये, ये सेम है, ये सेम है। एक घंटे में एक बार, 24 घंटे में 22 बार, 6 से सात, 7 के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती। एक बार दिन के छ-, शाम को 6 से 7 बजे ओवरलैपिंग नहीं होगी, एक बार सुबह के 6 से 7 बजे ओवरलैपिंग नहीं होगी। कहने का मतलब ये कि 6 से 7 के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होगी। अब हमने पिछले में बताया 60/11, इसको याद रखने को हमने बताया था। उसके बाद इसको केवल हमको याद है कि उसके बाद हमको करना क्या है, जो इसमें दिया गया हो ये डाटा, ये तो मान लीजिए इसके इसके बीच में नहीं होता है, लेकिन हमको क्वेश्चन कैसे दिया रहेगा इसमें 90 डिग्री हम आपको बाद में बताएँगे, वन एट जीरो डिग्री के बाद 180 डिग्री इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं। 90 डिग्री इन दोनों से हट के है, जैसे जीरो डिग्री ओवरलैपिंग है सेम उसी तरह 180 डिग्री ओवरलैपिंग है, इसीलिए 90 डिग्री हम लेट में बताएँगे, बाद में बताएँगे, पहले इन दोनों को रिलेट कराते हैं आपस में। जैसे हमको दिया गया हो दो से तीन के बीच में 180 डिग्री निकालना हो, 180 डिग्री कब बनेगा, 180 डिग्री एंगल दो से तीन के बीच में कब बनेगा, ये तो पता ही है आप लोग। इसमें क्या करेंगे, जो हमको टाइमिंग दिया गया हो दो से तीन के बीच में हमको निकालना है, दे हम जो उसमें क्या था, शुरुआत को डायरेक्ट इससे मल्टीप्लाई करा देते थे, हमारा आंसर निकल चला था। लेकिन इसमें क्या करेंगे, जो स्टार्टिंग में दिया, जैसे दो से तीन के बीच में दिया, ये देखेंगे कि ओवरलैपिंग छह से सात के बीच में नहीं होती, तो छह बजे से लेके जो क्वेश्चन हमको दिया उसको स्टार्टिंग डाटा जो हो, छह से लेके दो के बीच में कितने घंटे का डिफरेंस है, जितने घंटे का डिफरेंस हो दोनों में, उसको हम इससे मल्टीप्लाई कराएँगे सिक्सटी अपॉइंट इलेवन से। कहने का मतलब ये कि छह से सात के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती। हमसे पूछा क्या है, दो से तीन के बीच में, दो से तीन के बीच में हमसे क्वेश्चन पूछा, छह से सात के बीच में ओवरलैपिंग, हम ये देखेंगे छह से दो के बीच में कितने घंटे का डिफरेंस है, जितने घंटे का डिफरेंस होगा उसी को हम सात बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करा देंगे, हमारा आंसर निकल के चला आएगा। अब कैसे करते हैं, ऐसा तो है नहीं कि हमको दो से तीन निकाल, मतलब छह से दो के बीच में डिफरेंस निकालना तो हम चाहे जैसे निकाल लें। कुछ लोग सोचेंगे छह से दो के बीच में डिफरेंस क्यों निकालें, दो से छह के बीच में निकाल लेते हैं। जैसे दो है तो यहाँ सोचेंगे तीन चार पांच छह तो खुद है ही, चार घंटे हो गए। लेकिन ऐसा नहीं, हमको हमेशा जब डिफरेंस निकालेंगे हमेशा छह से स्टार्ट करेंगे, भले हमको उल्टा जाना पड़े, छह से सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, फिर एक दो तीन चार जाएँगे, दो जाएँगे, लेकिन छह सात आठ नौ इस तरह से जाएँगे। ऐसा है नहीं कि हम उल्टा चले आए, जैसे ये हमको जो क्वेश्चन दिया उससे हम यहाँ तक चले आए, हमारा क्वेश्चन गलत जाए, हमारा कॉन्सेप्ट गलत जाए, हमारा trick वहाँ नहीं वो होगा। तो दो, छह से दो के बीच में हम निकालेंगे, एक तो हो गया सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो तो खुद है, एक ही हो गया। कितने घंटा है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, मतलब इसके और इसके बीच में आठ घंटे का डिफरेंस है। कितने घंटे का डिफरेंस है? आठ घंटे का डिफरेंस है। अब सिंपल सा है, इस आठ घंटे को, इस आठ को इससे मल्टीप्लाई करा देंगे, हमारा वन एट्टी डिग्री निकल के चला आएगा। सिक्सटी बाई इलेवन इंटू कितना आवर्स हमारा निकल के आया था? एट आवर्स। कितना होगा ये हमारा आया। अब इसको सॉल्व करेंगे, अराउंड थर्टी एट मिनट के आसपास आएगा। इस छोटी यूनिट का हम इतना ध्यान नहीं देंगे, लेकिन लिखेंगे, ये नहीं कि हम इसको छोड़ दें, केवल हम इतना लिख दें कि दो बज के थर्टी एट मिनट, ये गलत हो जाएगा हमारा। छोटी यूनिट जो है इसको भी हम यहाँ लिखेंगे। तो दो से तीन के बीच में वन एट्टी डिग्री कब बनेगा? दो बज के अड़तीस मिनट पे, अड़तीस मिनट पे, बाकी ये छोटी यूनिट है। और एक घंटे में आपको पता एक ही बार होगा। जीरो डिग्री भी एक घंटे में एक बार ओवरलैप होती है, ये भी एक घंटे में एक बार ओवरलैप होती है। अब इसका एक और एग्जांपल देखें तब आगे चलते हैं। मान लीजिए आठ से नौ बजे के बीच 180 डिग्री हमको फाइंड करना है। कब बनेगा 180 डिग्री, कब बनेगा? आठ से नौ के बीच। तो अब इसको कैसे फाइंड करें? फिर से हम वही कंडीशन है, छह से सात के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती, छह से सात के बीच में ओवरलैपिंग नहीं होती। छह से आठ तक का हम आठ तक को काउंट करेंगे, इन दोनों के बीच कितने घंटे का डिफरेंस है, कितना है? छः, सात, एक आठ खुद ही है, ये खुद है एक, मतलब कहने का मतलब एक ही है, एक ही है, दो घंटे का डिफरेंस है। फिर से वही सिक्सटी बाई इलेवन इंटू जितने घंटे का डिफरेंस, दो घंटे का डिफरेंस है, दो घंटा हम मल्टीप्लाई करेंगे दो से, ये एक सौ बीस बटे ग्यारह आया।
ये आया। अब आंसर क्या आएगा, आठ बज के अराउंड दस मिनट के आसपास, सॉरी ये इसी टाइम 180 डिग्री बनेगी, 180 डिग्री ओवरलैपिंग होगी। बाकी 90 डिग्री अलग है, उसको हम अगले क्लास में देखेंगे, थोड़ा सा लेंदी टॉपिक है। आज तक के लिए इतना, अगली क्लास में हम 90 डिग्री को एक्सप्लेन करेंगे एकदम विस्तारपूर्वक। आज के लिए धन्यवाद।